ग्यानी जो लोग होते हैं वो संपूर रचना, संपूर जगत, संपूर बिर्मान्ड, संपूर सब्दों का ग्यान रखने बाले जो लोग होते हैं उन्हीं को ग्यानी कहते हैं ग्यानी का मतलब है जो जानकारी रखना, संपूर जगत की जानकारी रखना, उस पर्मात्मा की जानकारी रखना जिसने स्रिष्टी की रचना की है, जिसने संसार में समस्त जीवों की उत्पत्ति की है, वही ग्यानी है भिन भिन तरीकों से ना ना वहाती तरीकों से जानने वाले लोग ग्यानी होते हैं ग्यानी संसार में कई परकार के होते हैं, एक आध्यात्मिक ग्यान की जानकारी रखने वाले लोग, एक संसारिक जानकारी रखने वाले लोग, एक नहीं सब्द की जानकारी रखने वाले लोग, वही ग्यानी लोग होते हैं ग्यान इन ग्यानियों से परे हैं, ग्यान वो सार है जहां से परमात्मा की उत्पत्ती हुई है, परमात्मा ने अपना ग्यान जो अपनी जानकारी है, वो संसार में विष्टारित की है, संसार में वेजा है, कि उसकी जो लोग जानकारी करें, उसे समझें, उसे जाने, वही तो ग्यान है, ग्यान और ग्यानी, जिस समझें आप उसमें दोनों मिल जाते हैं, या कह सकते हैं, जैसे एक गुरू और उनके सिस, जब आप उसमें दोनों मिल जाते हैं, क्योंकि ग्यानी जो होता है, वो गुरू होता है, गुरू अपने सब्दों से, अपने बचन से, अपने कर्मों से, अपने सिस को अच्छी सी रास्ता, अच्छा सा ग्यान, उस परमात्मा की वचन सक्ति को बोध कराना, वही तो ग्यान है, अब सिस की बात ये है, कि सिस ग्यान को अच्छे से ग्रढ़ करना चाहिए, उसे समझना चाहिए, उसे जानना चाहिए, क्यों कि ग्यान अति आवश्यक है क्योंकि ग्यान अगर नहीं है तो आप ग्यानी नहीं हो सकते जब ग्यानी और ग्यान और सिस और गुरू जब आपस में मिल जाते हैं तो वही तो परम सक्ती कहलाया जाता है उसे परम आत्मा भी कह सकते हैं उस जीव को परम हन्स भी कह सकते हैं जिस समय परम गुरू परम सिस दोनों एक साथ आपस में मिल जाएं जिस समय तो वही परमात्मा का रूप उनका हो जाता है यही सत ग्यान है और यही सत ग्यानी है इनको बड़ा गौर से समझने वाले लोग सत्संग है किया जहां सत परमात्मा जो सत है उसकी सत की बात जहां होती हो जहां सत के सब्दों का उचारण होता हो वही तो परमात्मा है जहां सत्संग लगा हुआ हो वही तो परमात्मा है जहां सब्दों का अनअनी भात से कथन का किया जा रहा हो वही तो ग्यान है ग्यान एक सत्संग और एक समसान दो ही जगे संसार में प्राप्त होता है जीव को क्योंकि जब लोगों की मृत्ति हो जाती है मृत्ति होने के बाद उसको समसान ले जाया जाता है समसान ले जाकर के वहां अर्थी पेचिता रख दी जाती है उसको जलाते हैं तो वहाँ बैटके ग्यान उत्पन होता है और कहते के वहाँ संसार में न कुछ लाया है न लेके आया है न जेके जाएगा यही तो सत्त है यही संसार का जो ग्यान है वही ग्यान का बोद कराने के लिए संसार में नाना भाती से संत प्रिकत होते रहते हैं यही परमसत ग्यान है और दूसरी जगे ग्यान जहाँ पे सत्संग लगा हो, जहाँ पे चार-पांच लोग मिल करके बैठे हो आपस में उस परमात्मा की उस परमसक्ती की चर्चा करते हों वही तो सक्त ग्यान है उसका पूर रहस जान रहे हों उसकी को ग्यान कर रहे हों वही तो ग्यानी है वही ग्यान है क्योंकि कोई एक दूसरे से परे नहीं है परे तब तक है जब तक गुरू साचा नहीं मिला है क्यों क्योंकि गुरू संसार में अनेक परिकार के होते हैं कोई रास्ता हमें पास की बताने वाला है तो कोई हमें दूर की बताने वाला है कोई हमें बीच की बताने वाला है इन तीन रास्ताओं वाले जो लोग मिलते हैं जीब मिलते हैं वही तो गुरू हैं लिकन आपकी समझ से परे हैं किस परकार का संसार में आपको गुरू चाहिए वैसी अपनी जगे निश्चित कीजिये क्या मैं गुरू कहां मिलेगा कैसा मिलेगा गुरू के प्रती आस्ता रखें उसके प्रती ठोस कद में बरकरार रखें हमेशा होसला बुलंद रखें हमेशा उस परमात्मा के प्रती आश्था रखें कि हे परमात्मा, हे जगत गुरू, हे कल्याडकार की हमें वो मार्ग दीजिए जिससे हमें वो सब्द वो ग्यान प्राप्त हो, जिससे संसार में मोच्छ की प्राप्ती हो यही ग्यान है यही ग्यानी है यही परम सत्त है का कोटन गुरू संसार में सबसे मुक्ता न होए और एक जाप सत्त नाम का सोजाने बिरला कोई इस संसार में कोटन गुरू है लेकिन परम सत्त को जानने वाला गुरू सिर्फ एक ही है अब उसको खोजना उसके बिस्बास करना उसके प्रती उसको ढूनना वो आपकी आत्मा का खेल है उसको हम किस परकार से संसार में समझें किस परकार से जानें किस परकार से उसको खोजें क्योंकि रूप बेस रंगत से परे ग्यानी गुरू होए ऐसा सब्द दे धरे जो सब्द विदेही होए क्योंकि वो गुरू इस संसार में नहीं तो रूप में होगा ना रंग में होगा ना भेस में होगा ना इस भूसा में होगा अब उसको खोजना बहुत ही मुस्किल है जो साचा गुरू संसार में है लिकन जब तक आपकी आस्था मजबूत है बरकरार है उस परमात्मा के प्रती उस सत्गुरू के प्रती उस गुरू के प्रती तो आपको अवश्य मिलेगा अवश्य मिलेगा यही सत्संग ज्यान है निर्मल सत्संग ज्यान आप लोगों तक पहुँचाने का हमारा परम करतब है क्योंकि हम आपको आस्था के प्रति जोडने का अबसर प्रदान कर रहे हैं भगवान आपको उस ग्यान की अनभूती प्राप्ति कराए जिससे आपका कल्यार होगा जनहित कल्यार भी होगा आपका समाजिक और समाज में आपका भला होगा आप बुराईयों से दूर रहें सदा सत्त के मार्ग पर चले जाए